हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे मूंग दाल की नमकीन, जो बहुत ही ईजिली तरीके से घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बनाने में बिल्कुल आसान है और पाँच मिनट में आप तैयार कर सकते हैं। तो मूंग दाल की नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले आपको साबुत मूंग को रात को भिगो लेना होगा। तो मैंने रात भर के लिए इसे भिगो कर छोड़ दिया था, तो काफ़ी अच्छे से ये फूल चुके हैं। अब क्या करेंगे, इसे डायरेक्टली हमें नहीं बना बनाना है, इसे पहले हम अच्छे से सुखा लेते हैं। तो एक कोई भी टॉवल ले लीजिएगा, कॉटन का टॉवल ले सकते हैं आप, और इसमें सारे मूंग दाल को निकाल लेना है। निकालने के बाद इसे अच्छे से हम सुखा लेंगे, इसका पानी थोड़ा भी नहीं लगा रहना चाहिए। तो देख सकते हैं टॉवल की सहायता से अच्छे से आप हल्का हल्का प्रेस करके इसे आप सुखा लीजिएगा, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगा रहे। आप देख सकते हैं मैं इसे टच कर रही हूँ तो बिल्कुल भी पानी नहीं लगा हुआ है, हाथों में आप देख सकते हैं। तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने का बिल्कुल सिंपल और इजी तरीका मैं बता रही हूँ आपको। यहाँ पे आपको तेल हाई फ्लेम पे गरम कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने पास बड़ा वाली छन्नी थी, तो इसी में डायरेक्टली मैं छानती हूँ। इस ट्रिक से फ्रेंड आपके तेल में बिल्कुल भी बिखरेंगे नहीं। आप बहुत ही आसान तरीके से ढेर सारे मूंग दाल की नमकीन बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो तेल में आपको फटाफट से निकलते नहीं हैं। तो ज़्यादातर मूंग दाल हमारे ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, जल से जाते हैं। इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल आसान तरीके से आप ढेर सारे मूंग दाल की नमकीन भी तैयार कर सकते हैं और बहुत ही फटाफट आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने निकाल लिया है इसे बनाकर। इसे छानने में लगभग तीन से चार मिनट लग जाते हैं एक बार के प्रोसेस में। दोबारा मैं वापस से आपको डाल के दिखा रही हूँ, देख रही है। इसलिए जितना आप में आ सके उतना ही आप डालिएगा, एक साथ बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे अच्छे से हम एकदम गरम तेल में ही डालना है आपको, लो फ्लेम पे बिल्कुल नहीं बनाना है इसे। जितना अच्छे से हाई फ्लेम पे तेल गरम रहेगा ना, उतना ज़्यादा अच्छा आपका मूंग दाल की नमकीन बनकर तैयार होगी। तो इस ट्रिक से आप एक बार मूंग दाल की नमकीन बनाकर देखिएगा, आप इजली घर पर मार्केट से भी अच्छी मूंग दाल की नमकीन बना सकते हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, लेकिन इस ट्रिक से बनाएंगे तो आपके झटपट और आसान तरीके से बन जाते हैं। तो देख सकते हैं तेल हमारा बिल्कुल भी क्लीन है और थोड़े से भी हमें झंझट नहीं लगा है। इस तरीके से एक बार बनाकर आप ज़रूर देखिएगा, आपके मूंग दाल की नमकीन बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो जाएगी। तो चलिए इसे मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो मैंने टिश्यू पेपर पे निकाला था ताकि जो भी थोड़ा बहुत ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो जाए। तो देख सकते हैं कितनी कुरकुरी बनकर तैयार हो चुकी है हमारी नमकीन। अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ ऐसे ड्राई मसाले जिससे हमारे मूंग दाल की नमकीन और भी चटपटी हो जाए। तो लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, नमक, लाल मिर्च का पाउडर काश्मीरी वाला मैंने ले लिया है और अमचूर का पाउडर ले लेते हैं। इस ट्रिक से बनाएंगे ना आपकी मूंग दाल की नमकीन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। अब इसे कर लेना है अच्छे से मिक्स। तो देख सकते हैं बहुत ही ईजिली तरीके से आपकी ये मूंग दाल की बहुत ही टेस्टी नमकीन तैयार हो चुकी है।
इस ट्रिक से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड। तो चलिए मैं तो सर्व कर लेती हूँ। मेरे हस्बैंड जी बगल में ही खड़े हैं, उन्हें खाना है क्योंकि उन्हें मूंग दाल की नमकीन बहुत ही ज़्यादा पसंद है। वही जिद कर रहे थे कि रात को मूंग दाल भिगो दो, सुबह बना देना नमकीन, मुझे बहुत ही पसंद है, ये बनाकर ज़रूर रखना। तो मैं फटाफट से रात को मूंग दाल की नमकीन भिगो दी थी और फटाफट से देखिए सुबह तैयार भी हो चुकी है। तो चलिए पहले उन्हें ट्राई किया जाए क्योंकि पहले वो बगल में खड़े हैं, फटाफट से मैं उन्हें खिला देती हूँ। तो यहाँ पे दे सकते हैं, वो टेस्ट करके बताएंगे कि कैसी बनी है।
तो उन्हें बहुत ही पसंद आई फ्रेंड, आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Bye bye.